नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका टेरेस गार्डन चैनल पर तो दोस्तों आज हम जन्वरी के महिने में कटिंग से लगाए जाने वाले बोधों के बारे में बाते करेंगे तो दोस्तों पहला नमबर आता है गुलाब का तो गुलाब में कई कलर के फ्लावर आते हैं और इसमें दो वैराइटी आती हैं, तो जैसे कि हमारे ये इंग्लिश वैराइटी का फुलावर खिला हुआ है, कितने बड़े साइज का है, आप देख सकते हैं, पिंक कलर का, और इसी के पास ये खिला हुआ है, एक ओरेंज कलर का, कितना बड़ा फुलावर है, ये औरेंज कलर का, और ये भी एक मल्टी कलर का खिला हुआ है, ये भी थोड़ा खिला है, पूरा नहीं खिला हुआ है, तो आप इस समय गुलाब को कटिंग से लगा सकते हैं, देशी गुलाब को, और इंग्लिश गुलाब की कटिंग नहीं लगाई जाती है, तो दोस्तों हमने इसको भी मतलब यह देसी गुलाब की कटिंग लगाई थी तो इसमें यह कली भी आने शुरूब हो गयी यह एक दो दिन में फुल खिल भी जाएगा었다 और एक पट में यह दो कलम लगा थी एक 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 ए और इस वाले pot में भी हमने यह तीन कलम लगा रखी है, देसी variety की, तो इस समय आप देसी variety को कटिंग से लगा सकते हैं, और गुलाब तो पर्मानेंट फ्लावरिंग प्लांट होता है, और इसमें कई color आते हैं, जैसे white color आता है, pink color आता है, और एक इसमें red color आता है, और दोस्त यह अई बाकी यह दूसरे कलर घा मतलब की मिसी भी व्याइटे को जी Committee सामयू एंगा में पूरा साल ही फ्लावर आते हैं समर सीजन में फ्लावर आते हैं लेकिन समर सीजन में थोड़े से कम आते हैं और विंटर सीजन में तो इसमें भर भर के फ्लावर आते हैं मतलब गुढल की किसी भी वेराइटी को आप इस समय कटिंग से लगा सकते हैं और अगला प्लांट ह यह हमारा Coleus का प्लांट तो Coleus में भी कई कलर के यह पत्तो वाली वेराइटी आती है Coleus की और बहुत सुंदर लगती है रंग बिरंगे पत्तो वाली तो जैसे कि अब यह हमारा प्लांट लेगी लेगी सा हो गया है तो इसमें क्या होगा नीचे से पत्ते खतम होते जाएंगे और ये उपर की तरफ बढ़ता जाएगा तो हमें फिर इसकी कटिंग लगा लेनी चाहिए जैसे उपर से 2-5 इंच की कटिंग काटी और इसको सेंडी सोयल में ग्रो कर दिया और दोस्तों मतला कोलियस को भी आप इस समय कटिंग से लगा सकते हैं और अगला प्लांट है डेहलिया का प्लांट तो डेहलिया के प्लांट को भी आप कटिंग से लगा सकते हैं जैसे कि ये नीचे से ब्रांच निकली हुई है और इसको यहां से काट के तीन से चार इंच की ब्रांच को आप लगा देंगे तो फिर इसका नया प्लांट बन जाएगा तो हमने भी एहना इसकी कर्ऴेus का कभाक देहले का प्लांट technology यह हमारा शीड्द से लगा हुए प्लान्ट है तो और एक बल्व से लगाया जाता है तो उसमें बड़े, काफी बड़े साइज का फिलावर आता है . और जोटे साइज का फिलावर आता है . तो इसकी किसी भी वैराइटी विए को आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं इस महिने में और यह बहुत सुन्धर पूल देता है और दोस्तों हमने डहलिया का यह प्लांटे कटिंग से ही ग्रो किया है और अब यह चल पड़ा है आप देख सकते हैं अगर नहीं चलता न तो यह बिल्कुल मुर्जा जाता और अगला प्लांट है हमारा ये जिरेनियम का तो जिरेनियम में दो वाराइटी आती हैं एक जिरेनियम आई भी और एक जिरेनियम का प्लांट तो इसकी किसी भी वाराइटी को आप इस समय कटिंग से लगा सकते हैं और इसमें बंच में फ्लावर आते हैं काफी सुन्दर सु इसमे आपम देख सकते हैं दो चोरी तरह ड़ी कंगा है यलो है और यह बटीक राइई है तो के यह बंदय संसें लगते हैं चुरूर यह बंपनतर को सुंस सूंसलिक कर रो mostly, सुषूं की साइगा है तो इस समय आप पैंटास को भी कटिंग से असानी से लगा सकते हैं और दोस्तो अगला प्लांट है है हमारा पथर चट का प्लांट तो इस समय आप पथर चट को भी कटिंग से लगा सकते हैं और पथर चट का प्लांट तो एक सिंगल पत्ते से भी ग्रो हो जाता है बस इसका एक पत्ता तोड़ा और ऐसे ही सोयल में अगर आप रख दोगे तो फिर इसके प्लांट बन जाते हैं और बहुत ही सुन्दर प्लांट बनते हैं और दोस्तो पत्थर चट तो एक आयरवेदिक प्लांट होता है कई बिमारियों में इसका इस्तमाल किया जाता है और द इसी वराइटी में थोड़े छोटे साइज का फ्लावर आता है और हाइब्रेड में बड़े साइज का फ्लावर आता है और इसमें काफी सुन्दर सुन्दर बड़े साइज के बंच आते हैं बिल्कुल बंच में इसमें फ्लावरिंग होती है तो इस समय आप किसी भी प्लांट होता है और दोस्तों आप अगला प्लांट है बोगन-विलिया हाँ तो इस समय आप गोगन-विलिया को भी सटिंग से लगा सकते quantity और अगला प्लांट है यह आप इस समय कटिंग अलगा सकते हैं और यह हमारी वाइन वाली वराईटीपि जैसे वाइन वाली वराइटी भी आती है छोटे पत्तो वाली आती है डॉप और लार्ज मतलब कई वराइटी आती है तो आप इस समय किसी भी वराइटी को कटिंग से लगा सकते हैं और अगला है यह हमारा कनेर का प्लांट तो कनेर को भी आप इस समय कटिंग से भी लगा सकते हैं और इसमें ये सीड बने हुए हैं और ये जब ब्राउन हो जाएंगे तो इनको आप तोड़के और मतलब सीड से भी कनेर को ग्रो कर सकते हैं और कनेर में भी कई वराइटी आती हैं और इसमें बंच में फ्लावर आते हैं बहुत सुंदर सुंदर और अगला प्लांट है सदा बाहर का प्लांट तो जैसे की इसका नाम है सदा बाहर तो आप इस समय सदा बाहर को कटिंग से आसानी से ग्रो कर सकते हैं और दोस्तों इसमे बड़े बड़े फिलावर आते हैं और इसमें ये सीड पॉड भी बने हुए हैं तो आप चाहें तो इसको सीड से भी ग्रो कर सकते हैं और इसको आप कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं और अगला प्लांट है एग जोरा का प्लांट तो एग जोरा में भी यह बंच आते हैं फू जैड प्लांट लिए प्लांट को भी आप इस समय कating से atmosphere ग्रों कर सकते हैं, और जैड प्लांट को बहुत ही शुप प्लांट माना जाता हैं, और अगला स समय के लिए हृ़ण माहाला आप रोईयो इस समय को भी पयुह मातर ccm लाए थे और उसके बाद हमने कई गमले बना लिये हैं पर परल हाट गे और दोस्तों अगला है हमारा लेंटाना का प्लांट तो इस समय आप लेंटाना को भी कटिंग से लगा सकते हैं बहुत ही सुंदर चुंदर इसमें फ्लावर आते हैं चोटे चोटे बंच में फ्लावर आते हैं और अब इसमें तो नई बिल्कुल एकदम नई ग्रोथ शुरू हो गई है और इसमें ये सभी नई नई पत्तिया आने शुरू हो गई है तो इस समय मतलब आप टिकोमा को भी कटिंग से ग्रोव कर सकते हैं और यह पर्मानेंट प्लांट होता है और बहुत सुंदर सुंदर इसमें बंच में फिलावर आते हैं और दोस्तो अगला प्लांट है कामनी तो इस समय आप इस प्लांट को कटिंग से आसाने से ग्रोव कर सकते हैं पस इसकी हमें उपर से 2-3 इंच की कटिंग लेनी है और उसको सेंडी सोयल में ग्रोव कर दोगे फिर हमारा एक और प्लांट बन जाएगा और इसमें छोटे छोटे फिलावर आते हैं वाइट कलर के और उनकी बहुत ही बढ़िया होती है और कामनी की कई वराइटी आती है और उसके मतलब पौधे भी कोई बड़ा रहता है कोई छोटे साइज का रहता है तो इस समय आप इसकी किसी भी वरा बनी हुई है ब्लू कलर की और इस समय आप इस प्लांट को बिल्कुल कटिंग से ग्रो कर सकते हैं यह बहुत ही सुन्दर प्लांट होता है और पर्मानेंट प्लांट होता है और अगला प्लांट है राखी वेल या किर्शन कमल या पैसी फ्लोरा तो इस समय आप इसको भी वे टृजर एक पैंड़ फैम में संसरे छोटे पांच प्लांट में में लगा हुआ है और अगला है हमारा dainthus का پ्लांट तो इस समय आप dainthus की भी कटिंग लगा सकते हैं और ये तो permanent प्लांट होता है इसमें कई कलर के फ्लावर आते हैं और इसमें बंच में फ्लावर आते हैं और अगला है हमारा बिगुनिया का प्लांट तो बिगुनिया सैमी सेड में भी ग्रो हो जाता है और इसमें कई कलर आते हैं और इसमें पत्तो का कलर भी अलग आता है एक में कौपर कलर आता है और एक और प्लांट है गलाडिया, तो गलाडिया को इस समय आप सीड से भी लगा सकते हैं और ये लगे हुए हैं हमारे कुछ डेहिलिया के पलांट जो हमने seed से grow किये थे और अब इन में पहुत सुंदर-सुंदर फूराने शुरू हो गए हैं और सभी में कलिया भी बने लगी हैं और ये आया हुआ है एक white color का flower काफी सुंदर लग रहा है ये white color का flower भी और दोस्तो इस समय आप पिटूनिया को भी cutting से लगा सकते हैं और पिटूनिया winter season का बहुत ही सुंदर flowering plant होता है और इसमें रंग प्रंग के flower आते हैं कई रंगों के flower आते हैं और इसमें जैसे एक color आता है एक color का भी cool आता है और डबल color का भी इसमें flower आता है तो इस समय आप इसको cutting से आसाने से grow कर सकते हैं और इसी के पास है यह हमारा वरवीना का plant तो आप वरवीना को भी समय cutting से grow कर सकते हैं यह भी winter season का बहुत ही सुंदर flowering plant होता है तो दोस्तो अब तक हमने जो आपको plant बताए हैं उन सभी को आप winter season में मतलब जन्वरी के महिने में cutting से grow करें और अपने garden में धेरो plant बनाएं तो दोस्तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो आप मेरे चैनल को subscribe कर सकते हैं और वीडियो को like करें और अपने दोस्तों और रिष्टेदारों के पास भी share कर सकते हैं तो आज के लिए वस इतना हैं फिर मिलते हैं नमस्ते जी धन्यवाद